Good morning students. BSc Part 3rd, Semester 6th, Paper 2nd, Quantum Mechanics. Today we are going to discuss boundary and continuity conditions on the wave function. आज हम तरंग फलन पर परिसीमा प्रतिबंध तथा सांतत्य प्रतिबंध के बारे में पढ़ेंगे। Boundary and continuity conditions on the wave function. Boundary और Continuity condition समझने के लिए हमें तरंग फलन के लिए मैक्स बॉर्न की व्याख्या को समझना होगा, जहां हमने wave function साई आर को प्रोबेबिलिटी एम्पलीट्यूड अर्थात प्रायिकता आयाम कहा था और प्रायिकता घनत्व पी आर को हमने लिखा था modulus of psi r square. तरंग फलन की भौतिक सार्थकता पर एक वीडियो फिफ्थ सेमेस्टर में बनाया हुआ है, जिसका लिंक नीचे दिया जा रहा है, आप उसे समझ सकते हैं। मैक्स बॉर्न ने तरंग फलन की व्याख्या में कहा था कि wave function साई आर पर दो प्रतिबंध लगते हैं। पहला, wave function साई आर का स्पेस के किसी भी एक स्थान पर एक मान ही होना चाहिए, ताकि तरंग फलन द्वारा वर्णित कण के उस स्थान पर पाए जाने की प्रायिकता का एक ही मान हो। दूसरा प्रतिबंध यह था कि स्पेस के किसी भी स्थान पर wave function साई आर का मान फाइनाइट होना चाहिए, ताकि किसी आयतन अल्पांश डीवी में कण की पाई जाने की प्रायिकता, जिसे हम modulus psi r square dV द्वारा लिखते हैं, इसका मान भी हमें परिमित प्राप्त हो। मैक्स बॉर्न की इस व्याख्या के अनुसार स्पेस के प्रत्येक स्थान पर wave function या तरंग फलन सिंगल वैल्यूड या एकलमानी होना चाहिए तथा फाइनाइट या परिमित होना चाहिए। इस प्रकार तरंग फलन पर दो प्रतिबंध हम देख चुके हैं। पहला प्रतिबंध ये हुआ कि तरंग फलन साई परिमित होना चाहिए और दूसरा परि-, दूसरा प्रतिबंध ये हुआ कि तरंग फलन साई एकलमानी होना चाहिए। अब हम बाकी प्रतिबंध देख लेते हैं। श्रोडिंजर इक्वेशन को हमने लिखा है minus h cross square by two m delta two plus V r psi r plus E psi r. ये श्रोडिंजर इक्वेशन सेकेंड ऑर्डर की डिफरेंशियल इक्वेशन है।
अर्थात द्वितीय कोटि की अवकल समीकरण है। इस इक्वेशन को देखकर हम ये कह सकते हैं कि अगर कोई कण किसी finite potential energy field V R में गति करता है तो wave function के derivatives delta two psi by delta x two, delta two psi by delta y two plus delta two psi by delta z two, अर्थात delta two psi Laplacian operator जिसे हम बोलते हैं, डेल्टा टू साई भी परिमित होना चाहिए। सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव का परिमित होने का अर्थ हुआ कि wave function साई तथा उसकी प्रवणता delta psi by del x, del psi by del y, del psi by del z अर्थात डेल्टा साई भी कंटिन्यूअस हो अर्थात सतत हो। इसका यह अर्थ होता है कि wave function साई तथा उसके first derivatives del psi by del x, del psi by del y और डेल साई बाय डेल जेड भी कंटिन्यूअस होने चाहिए। अतः हम कह सकते हैं कि श्रोडिंगर समीकरण के सेकेंड ऑर्डर डिफरेंशियल इक्वेशन होने के कारण इसके हल इस प्रकार होने चाहिए कि wave function साई तथा डेल साई दोनों ही एक्स वाई जेड के कंटिन्यूअस फंक्शन हो अर्थात सतत फलन हो। यह तभी संभव होता है जब विभव क्षेत्र we are finite हो, परिमित हो। किंतु यदि विभव क्षेत्र इस प्रकार हो कि वो boundary पर V V R is equal to infinite हो जाए, तब wave function साई एक्स का मान boundary पर शून्य हो जाता है। The essential boundary and continuity conditions that a wave function must satisfy are the following. First, psi must be finite for all values of x. X के सभी मानों पर wave function साई का मान परिमित होना चाहिए। Second, psi must be single valued, that is for each value of x y z, psi must have one value only. Space में किसी भी पॉइंट एक्स वाई जेड की हर वैल्यू के लिए wave function psi single valued होना चाहिए अर्थात एकल मानी होना चाहिए। Psi must be continuous in all region where the potential is finite. अभी हमने देखा था कि अगर पोटेंशियल फील्ड फाइनाइट है अर्थात परिमित है तो wave function के सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव भी परिमित होने चाहिए और इसके लिए आवश्यक है कि wave function साई कंटिन्यूअस हो, सतत हो।
Fourth, the gradient of psi del psi by del x, del psi by del y, del psi by del z must be continuous in all regions where the potential is finite. जब पोटेंशियल एनर्जी फंक्शन फाइनाइट या परिमित होता है तो wave function की प्रवणता del psi by del x, del psi by del y और del psi by del z भी कंटिन्यूअस या सतत होने चाहिए। इससे ये स्पष्ट है कि श्रोडिंगर इक्वेशन के जो सॉल्यूशंस हैं, जो हल हैं, वो इस प्रकार होने चाहिए जो इन चारों कंडीशंस को सेटिस्फाई करते हों या इनका पालन करते हों। अब हम कुछ एग्जाम्पल्स देखेंगे और ये समझेंगे कि ये तरंग फलन किसी भौतिक निकाय के तरंग फलन हो सकते हैं या नहीं। अगर वो तरंग फलन इन कंडीशंस को सेटिस्फाई करते होंगे या इन प्रतिबंध का पालन करते होंगे तो तो वो संभव सॉल्यूशंस हैं, और अगर इनका पालन नहीं करते हैं तो वो तरंग फलन नहीं हो सकते हैं। सबसे पहले ए देखते हैं। ए डायग्राम में हम ये क्लियर है कि x के किसी भी मान पर तरंग फलन साई के दो मान प्राप्त हो रहे हैं। ऊपर जो तरंग फलन के प्रतिबंध थे उसमें एक प्रतिबंध ये था कि तरंग फलन एकल मानी होना चाहिए। यहाँ पर तरंग फलन एकल मानी नहीं है, x एक ही x पे हमें तरंग फलन के दो मान प्राप्त हो रहे हैं, इसलिए ये संभव नहीं है। बी एग्जाम्पल देखते हैं। बी एग्जाम्पल में x के किसी भी मान पर तरंग फलन सिंगल मानी है, लेकिन यहाँ एक ये क्लियर हो रहा है कि एक पॉइंट पे जाकर इस फंक्शन का जो डेरिवेटिव होगा del psi by del x वो डिसकंटिन्यूअस होगा और सांतत्य होगा, इसलिए बी में जो तरंग फलन है ये भी संभव तरंग फलन नहीं हो सकता है। सी डायग्राम में जो तरंग फलन दिखाया गया है, यहाँ पर हम देख रहे हैं कि x के साथ साथ तरंग फलन का मान बढ़ता है और किसी मान पर तरंग फलन का मान इनफाइनाइट या अनंत हो जाता है, इसलिए ये तरंग फलन भी संभव तरंग फलन नहीं हो सकता है। डी में देखते हैं। डी में जो तरंग फलन दिखाया गया है इसमें ये क्लियर हो रहा है कि x के एक मान पर तरंग फलन के दो मान प्राप्त हो रहे हैं, इसलिए ये तरंग फलन भी संभव नहीं है। ई डायग्राम देखते हैं। ई डायग्राम में x के किसी भी मान पर तरंग फलन के हमें दो या तीन मान भी प्राप्त हो रहे हैं। इसका मतलब ये मल्टी वैल्यूड फंक्शन है। X के किसी भी मान पर हमें साई के दो से ज़्यादा मान प्राप्त हो रहे हैं, बहुमानी मान प्राप्त हो रहे हैं, इसलिए ये भी संभव नहीं है। लास्ट है।
लास्ट है एफ। इसमें हम देख रहे हैं कि wave function साई एक्स का फ़ंक्शन है, जहाँ साई को हम लिख सकते हैं ए एक्सपोनेंशियल एक्स, अर्थात एक्स के बढ़ने के साथ साथ तरंग फलन साई का मान भी बढ़ता जाएगा। जब x tends to infinity होगा तो तरंग फलन साई का मान भी अनंत हो जाएगा। साई का मान अनंत होना ये संभव नहीं है। हम पहले पढ़ चुके हैं कि जब x tends to infinity हो तब साई का मान शून्य हो जाना चाहिए, इसलिए एफ में जो तरंग फलन दिखाया गया है ये भी संभव तरंग फलन नहीं हो सकता। Thank you.